हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले अभी जो कल से एक वापस एक नया हफ्ता शुरू होने वाला है, एक नया ट्रेडिंग वीक यहाँ पे शुरू होने वाला है, पाँच दिन ये मार्केट चलने वाला है, तो उसमें क्या-क्या हम लोगों को यहाँ पे हलचलें देखने को मिल सकती है एंड बहुत ही इंटरेस्टिंग ये वीक यहाँ पे होने वाला है। बहुत कुछ चीज़ें जो कि हम लोगों को यहाँ पे कंसिडर करनी है, जिसके बारे में आप लोगों को यहाँ पे पता होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा, SMKC इस चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना, तो ऐसे interesting topic free of cost आपके पास डेली बेसिस के ऊपर पहुँचते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले कल के दिन की अगर हम लोग बात करें तो इंटरेस्टिंग टॉपिक यही रहेगा कि आप सभी लोगों को पता है फ्राइडे के दिन जो डो जोन्स की जो क्लोजिंग थी, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं लगभग साढ़े सात पॉइंट्स की गिरावट आप लोग कह सकते हैं, रफली तीन परसेंट के आसपास की गिरावट यहाँ पे अमेरिकन बाजार में देखने को मिली। समहाउ अमेरिकन बाजार का डो जोन्स इंडस्ट्रियल एवरेज पच्चीस हज़ार के ऊपर उसने क्लोजिंग दी है, उसके नीचे अगर क्लोजिंग होती तो और भी हम लोग को प्रेशर यहाँ पे देखने को मिल सकता था। सो ये बात एक ज़बरदस्त कल के दिन में देखने वाली रहेगी, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है हमारा मार्केट, इनफैक्ट सिर्फ हमारा नहीं, दुनिया के जितने भी मार्केट है यूजुअली 90% से ज़्यादा तो अमेरिकन बाजार को ही फॉलो करते हैं। आप सभी लोगों ने इसका एक्सपीरियंस ऑलरेडी ले लिया है, मुझे कोई डिटेल एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सो ये दिखने वाला प्रेशर हम लोग कह सकते हैं हमारा बाजार में भी थोड़ा सा प्रेशर क्रिएट यहाँ पे कर सकते हैं। बट ये भी बात उतनी ही सच है कि आप सभी लोगों को पता है ये फ्राइडे के दिन की परफॉर्मेंस है, उसके बाद सैटरडे हो गया, संडे हो गया, दो दिन के बाद कहानियाँ बदल सकती है। ये भी चीज़ आप लोगों ने ज़रूर नोट डाउन करनी चाहिए। सो जो भी लोग कोई ट्रेडिंग करता है तो उनको मैं हमेशा एक फोर्स करता हूँ, दो चीज़ें उन्होंने हमेशा जो उनकी स्क्रीन होती है उसके साइड में दो विंडोज़ हमेशा उन्होंने ओपन करनी चाहिए। सबसे पहले जो अमेरिकन बाज़ार का डो फ्यूचर्स है उसका परफॉर्मेंस कैसे चल रहा है, जो हमारे ड्यूरिंग द मार्केट ही चलता है, वो आप लोगों ने एक नोट डाउन करना चाहिए। एंड उसी के साथ साथ जो यूरोपियन मार्केट्स होते हैं वो जब ओपन होते हैं तो वो कैसे ओपन होते हैं, पॉजिटिव या नेगेटिव। अगर वो वहाँ पे प्रेशर में ओपन होते हैं तो हमारे मार्केट में भी प्रेशर क्रिएट कर सकते हैं। सो ये दो फैक्टर्स होते हैं जिनको आप लोगों ने ड्यूरिंग द मार्केट मॉनिटर करना होता है, वरना क्या हो सकता है आप लोगों को भारी भरकम नुकसान भी झेलना पड़ सकता है। तो सबसे बेस्ट अगर हम लोग बात करें जो कि हम लोग कह सकते कंसिडर करें तो अमेरिकन बाज़ार में जो हम लोगों को हलचलें देखने को मिल रही है उसका प्रभाव हमारे मार्केट में भी देखने को मिल सकता है। एंड इसका इम्पैक्ट भी मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अमेरिकन बाज़ार क्यों यहाँ पे प्रेशर में एंड चाइना यूएस की जो ट्रेड वॉर है उससे रिलेटेड यहाँ पे जो बातें हैं वो बहुत ही अभी ख़राब होती हुई देखने को मिल रही है। आप सभी लोगों को पता है एक तो अमेरिका में इलेक्शन है एंड उसी के साथ साथ जो चाइना में सिचुएशन क्रिएट हो रही है, सबसे पहले अमेरिका ने वापस यहाँ पे चाइना के ऊपर इल्ज़ाम लगा दिया है कोरोना वायरस से रिलेटेड एंड वो हंड्रेड एंड टेन परसेंट सच है। सेकेंड, अमेरिका वहाँ पे जो हांगकॉन्ग, चाइना के अंदर जो हांगकॉन्ग है उसमें जो उनका जो इंटरनल मैटर है वहाँ पे भी क्या कर रही है, यूएस वहाँ पे इंटरफेयर कर रही है। सो वो चाइना को बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा है। उसी के साथ साथ वियतनाम के साथ भी जो चाइना के अनबन बन रही है वहाँ पे भी यूएस क्या कर रही है, इंटरफेयर कर रही है। एंड बीच में अभी इंडिया एंड चाइना की जो अभी हम लोगों को टेंशन देखने को मिल रही है, वहाँ पे भी अमेरिका ने कहा है कि हम लोग इंडिया के साथ खड़े हैं, अगर उनको मिलिट्री पावर चाहिए, कोई सप्लाई चाहिए, कोई भी अगर मदद लगती है तो हम लोग इंडिया के साथ खड़े हैं। तो आप लोग देख सकते हैं चाइना एक यहाँ पे चिड़चिड़ापन वहाँ पे देखने को मिल रहा है। एंड इसीलिए चाइना ने यूएस के साथ सीधा सीधा यहाँ पे बताया है कि जितने भी ट्रेड डील्स उन्होंने किए थे वो यहाँ पे आगे जाके खतरे में साबित हो सकते हैं। अगर उन अमेरिका का जो रवैया है वो ऐसे अगर एग्रेसिवली रहा सो आगे जाके ये ट्रेड वॉर और भी यहाँ पे गहरी हो सकती है। सो ये चीज़ भी आप लोगों ने ज़रूर नोट डाउन करनी चाहिए, वरना बाजार में कभी-कभी ज़ोरदार गिरावट आती है तो बहुत सारे लोग पूछते हैं कि क्या हो गया। तो ये ऑलरेडी मैं आप लोगों को ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ। एंड इसी से रिलेटेड बाजार बहुत एक अनसर्टिनिटी के वेव में चल रहा है। Warren Buffett जी इतने बड़े इन्वेस्टर, पूरे दुनिया जिनको फॉलो करते हैं, वो खुद कह रहे हैं कि मैं प्रेडिक्ट नहीं कर पा रहा हूँ क्योंकि मेरे पास कोई मीटर नहीं, कोरोना वायरस कब तक रहेगा, ये यूएस चाइना की टेंशन कब तक रहेगी। तब तक एक ही बेस्ट सॉल्यूशन है एंड वो है इन्वेस्टमेंट करो, अच्छे शेयर्स में रहो, जब भी गिरावट होती है वहाँ पे बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी अप्लाई करो। सो ये इसके रिलेटेड मैंने ज़्यादा टाइम खर्च इसलिए किया क्योंकि ये प्रेशर आगे जाके भी हम लोग को देखने को मिलने वाला है। जैसे हम लोगों ने बात की कोरोना वायरस, यस ये तो सबसे बड़ा प्रेशर अभी भी इंडिया के ऊपर मंडरा रही है। लगभग अभी हमारे पास अगर हम लोग देखें तो 27 जून का डेटा आप लोग देख सकते हैं, 18,000 से भी ज़्यादा। एंड अभी अभी मैंने लेटेस्ट न्यूज़ भी देखी है, 20,000 से भी ज़्यादा एक दिन में इन्फेक्टेड पर्सन हमारे इंडिया में देखने को मिल रहे हैं। एंड ये ग्राफ कंसिस्टेंटली ऊपर जा रहा है। जब ये ग्राफ हम लोग को फ्लैट नजर आएगा ना, तब हम लोग कह सकते हैं हमारे मार्केट में एक रैली होनी चाहिए। But without any flat, without any जो बोलते हैं ना ग्राफ नीचे जा रहा है, उसके बावजूद हमारा मार्केट भाग रहा है। तो इसीलिए मैंने कहा था कि संभाल कर चलना है, बबल फटने के लिए टाइम नहीं लगता है, उसके बाद गिरावट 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 आ जाएगी तो फिर आपको टाइम नहीं मिलेगा Exit करने के लिए। मैं Exit किन शेयर की बात कर रहा हूँ जो खराब है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग नहीं है, टेम्पररी बेस के लिए आप लोग एंटर करते हैं। इसीलिए मैंने कल वीडियो भी बनाए थे, दिया था कि अगर मार्केट गिर जाता है तो 10 ऐसे शेयर है जिसमें अगर आपको प्रॉफिट मिल रहा है तो मुझे ऐसा लगता है कि एटलीस्ट आप लोगों ने प्रिंसिपल अमाउंट तो निकाल लेना चाहिए, बाद में जितना बचता है उतना छोड़ देना चाहिए। सो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके वाला वीडियो आप लोग चाहो तो देख सकते हो। इंडिया की अगर मैं बात करूँ तो एक अच्छी बात भी है ऑब्वियसली, जिसको हम लोग निगलेक्ट नहीं कर सकते, कि हमारा रिकवरी रेट बहुत शानदार है, बहुत मतलब बहुत ही शानदार है कंपेयर टू द बाकी के जो कंट्रीज है। ब्राज़ील की हालत देखोगे तो बहुत ख़राब है, अमेरिका की तो बोलने की भी ज़रूरत नहीं है। सो कंपेरेटिवली अगर हम लोग टॉप फाइव में जो कंट्रीज हम लोग को देखने को मिल रही है, इन्फेक्टेड ज़रूर है हमारे इधर बीस हज़ार है, बट उतने ही पाँच पाँच छः छः हज़ार हम लोगों के डेली बेसिस के ऊपर रिकवर भी हो रहे हैं। सो ये भी एक अच्छी बात है। सो ये भी आप लोगों ने ज़रूर नोट डाउन करनी चाहिए। सो नेक्स्ट अगर हम लोग कोई पॉइंट कहे जो बाजार में एक अनसर्टेनिटी क्रिएट करने वाली है, वो है अनलॉक 2.0। आप सभी लोगों को पता है या नहीं, तो एक मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि अनलॉक 1.0 अभी ख़त्म हो जाएगा, जो कि जुलाई मंथ में था। 2.0 से रिलेटेड जो बात है, थर्ड जुलाई 20 को यहाँ पे डिसीजन लेने जाने वाला है। एंड ये स्टेट वाइज होने वाला है। कुछ चीज़ें ऐसी है, कुछ सेक्टर ऐसे हैं जो आज भी रेड जोन में है, आज भी हम लोगों को वहाँ से लॉकडाउन हटते हुए देखने को नहीं मिला है। सो अनलॉक 2.0 कैसे रहेगा, कितना रहेगा, कौन सी चीज़ें वापस लॉकडाउन में जा सकती है नहीं, इसके ऊपर अभी पूरी बाजार के यहाँ पे फोकस रहने वाला है, क्योंकि आगे का रोड मैप यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसके ऊपर आप लोगों ने फोकस ज़रूर रखना है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग थोड़ा सा और आगे जाए तो यहाँ पे आप सभी लोगों को पता है एस एन पी, यस दोस्तों एस एन पी जो रेटिंग एजेंसीज है उन्होंने हमारे इंडियन इकोनॉमी को भी यहाँ पे डीप ट्रबल में है ऐसा यहाँ पे बता दिया। एंड इसमें कोई अभी रॉकेट साइंस की ज़रूरत नहीं है, हर एक कंट्री, दुनिया की हर एक कंट्री की इकोनॉमी अभी हम लोग को ट्रबल में ही देखने को मिल रही है। बहुत सारी जगह रिसेशन स्टार्ट भी हुआ है, हमारे इधर भी आप सभी लोगों को पता है डायरेक्टली नहीं इनडायरेक्टली रिसेशन स्टार्ट हुआ है। एक बार ये सब लॉकडाउन हट जाए, कोरोना कंप्लीटली निकल जाए, उसके बाद और एक्चुअल पिक्चर सामने यहाँ पे आने वाली है। सो ये इकोनॉमी ट्रबल में ही आप सभी लोगों को पता है, एंड यही मैंने पॉइंट आप लोगों को नोट डाउन करके बताया था कि इकोनॉमी ट्रबल में है, जीडीपी नेगेटिव जा सकती है, जो कि शक्तिकांता दास आरबीआई के गवर्नर उन्होंने ही कहा था। तो ये लॉन्ग रेंज में बताते हैं कि मार्केट यहाँ से इतना लेवल डिजर्व नहीं करता था जो कि अभी चल रहा है। सो इसके पीछे की वजह क्या है वो भी मैंने आप लोगों को बता दी। अमेरिकन बाजार, अमेरिकन बाजार में इलेक्शन है, उसको खुश रखने की पूरी कोशिश की जाएगी। जितना वो ऊपर भागेगा हमारा मार्केट भी कंसिस्टेंटली ऊपर भाग सकता है। सो एस एन पी से रिलेटेड अगर अब मैं बात करूँ तो आप सभी लोगों को पता है एस एन पी ग्लोबल्स ने यहाँ पे जो रेटिंग्स है बॉन्ड से रिलेटेड, वो यहाँ पे एक्सिस बैंक हो या फिर Bajaj Finance जैसे जो बड़े दिग्गज स्टॉक्स है, क्यों बड़े दिग्गज है? क्योंकि ये इंडेक्स में आते हैं, निफ्टी फिफ्टी में आते हैं, तो यहाँ पे उनकी रेटिंग को क्या कर दिया, जंप कर दिया, यहाँ पे उनको कम कर दिया। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कि एक प्रेशर यहाँ पे आ सकता है एंड निफ्टी में भी हम लोग को ये ओवरऑल परफॉर्मेंस के ऊपर थोड़ी सी सिचुएशन खराब होते हुए देखने को मिल सकती है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें नेक्स्ट यहाँ पे कोई चीज़ है तो वो लोग आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, और वो है ऑटो सेल्स। यस दोस्तों, ऑटो सेल्स के नंबर आप सभी लोगों को पता है अभी जून मंथ यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा, जुलाई के फर्स्ट वीक में ही हम लोगों को ऑटो कंपनीज के नंबर देखने को मिल जाएंगे। हालांकि पिछला जो महीना हम लोगों को देखने को मिला, सरप्राइजिंगली ऑटो ने कंपैरेटिवली अच्छे नंबर दिए। अप्रैल की तो बहुत ही छोड़ दीजिए, पूरा जीरो सेल्स ही नोट डाउन कर दिया था, क्योंकि तभी तो लॉकडाउन जस्ट स्टार्ट हुआ था। मई में कुछ हद तक हम लोग को मिक्स परफॉर्मेंस देखने को मिला। मारुति ने तो अठारह हज़ार अपनी गाड़ियाँ बेची, तो इस वक्त और एक्सपेक्टेशन यहाँ पे बढ़े हुए हैं। सो यही सभी लोगों की निगाहें रहने वाली कि ऑटो सेक्टर का परफॉर्मेंस कैसे रहेगा, क्योंकि ये सेक्टर बहुत ज़्यादा प्रेशर क्रिएट कर रहा है। सो ये भी हम लोगों को यहाँ पे देखना है। अगर ऑटो सेक्टर की मैं बात करूँ तो मैं ऑलरेडी आप लोगों को दूसरे वीडियो में भी बता चुका हूँ कि चार हिस्सों में वो बांटा जाता है। एक होता है टू व्हीलर, एक होता है फोर व्हीलर, एक होता है ट्रैक्टर एंड एक होता है commercial vehicles, trucks, heavy vehicles, मतलब अगर हम लोग बात करें तो बसेस। सो अगर हम लोग बात करें टू व्हीलर्स तो ज़्यादा प्रेशर नहीं रहेगा, इनफैक्ट डिमांड भी वहाँ पे बढ़ सकती है। फोर व्हीलर की बात करें तो कंपैरेटिवली मारुति के नंबर्स अच्छे आ सकते हैं, टाटा मोटर्स के खराब ही आ सकते हैं, ऐसा हम लोग पकड़ के चल सकते हैं, क्योंकि लग्जरीज यूनिट, यूनिट जो है उनकी जे एल आर वो प्रेशर क्रिएट कर सकती है। ट्रैक्टर के नंबर अच्छे आ सकते हैं, आप सभी लोगों को पता है, क्योंकि एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो बढ़ावा दिया है, लास्ट टाइम भी ट्रैक्टर स्कॉट हो, महिंद्रा एंड महिंद्रा हो या फिर वी एस टी टिलर जो कंपनी ट्रैक्टर से रिलेटेड डील करती है, उनमें हम लोग को रौनक देखने को मिली थी, तो ये चीज़ कंटिन्यू रह सकती है। जो फोर्थ है बसेस एंड ट्रक से रिलेटेड जितनी कंपनियां डील करती है उनके साथ, मैन्युफैक्चरिंग करती है, वो वापस हम लोग को प्रेशर में यहाँ पे कंटिन्यू रहते हुए देखने को मिल सकती है। सो एक्चुअल में नंबर क्या आएंगे ये तो वक्त ही बताएगा, बट येस इस हफ्ते ऑटो सेल्स के भी जो नंबर आने वाले उसके ऊपर भी सभी लोगों की निगाहें ज़रूर रहने वाली है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें तो क्वार्टर फोर के नंबर्स, यस दोस्तों कुछ नंबर्स अभी इस हफ्ते आने वाले हैं, जैसे कि सेल हो या फिर ONGC जैसी कंपनियां हो, पीसी ज्वेलर जैसे पिटे हुए स्टॉक हो या फिर आरकॉम जैसे स्टॉक हो, इनके नंबर्स आने वाले। एंड कल की अगर हम लोग बात करें तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आईटीसी इस कंपनी के रिजल्ट ऑलरेडी आ चुके थे, तो कल कंपनी कैसे परफॉर्मेंस करेगी। रुचि सोया, आप सभी लोगों को पता है इस कंपनी ने भी अपने रिजल्ट पेश किए थे, लॉस में हम लोग को भले देखने को मिला था, एक्सेप्शनल आइटम जरूर था। तो फर्स्ट टाइम कंपनी ने, पतंजलि ने यहाँ पे उसको खरीदने के बाद फर्स्ट टाइम रिजल्ट पेश किए। सो कल यहाँ पे रुचि सोया में क्या होता है, अपर सर्किट कंटिन्यू रहता है या फिर नीचे आता है, वो भी देखना हम लोगों को यहाँ पे पड़ेगा। ग्लेनमार्क के भी यहाँ पे रिजल्ट आ चुके हैं, वो भी हम लोग यहाँ पे देख सकते हैं। ब्लैक रोज इंडस्ट्रीज, उन्होंने भी अच्छे रिजल्ट यहाँ पे हम लोगों ने देखे। तो इन सारे कंपनी का कल के दिन में रिएक्शन क्या रहेगा, बाजार को उनके रिजल्ट पसंद आएंगे या नहीं, ये भी आप लोगों को वहाँ पे देखना पड़ेगा। सो बहुत कुछ चीज़ें जो कि आप लोगों को यहाँ पे मॉनिटर करनी है। एंड आप लोग देख सकते हैं जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी वो मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दी है, उनके ऊपर आप लोगों ने कंसिस्टेंटली फोकस रखना है। एंड अभी का बाजार आप सभी लोगों को पता है बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा किसके बेस के ऊपर चल रहा है, न्यूज़ बेस के ऊपर। तो फिलहाल आप लोगों को यही कहना चाहूँगा कि न्यूज़ के ऊपर बहुत कड़ी नज़रें रखनी है, किस टाइप के न्यूज़ आती है वो भी देखना है। एंड सबसे इससे अगर आपको बचना है तो मैंने ऑलरेडी आप लोगों को कहा है कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर, इनको ये ज़्यादा प्रेशर नहीं होता है। कल अगर शेयर गिर भी गया अच्छा शेयर, तो आप लोगों को वो सस्ते दाम में मिलेगा। बट कोई ट्रेडिंग करता है तो हमेशा मैं आप लोगों को बताता हूँ कि संभाल कर करना, स्टॉप लॉस हमेशा मेंटेन करना कि कभी भी मार्केट में कोई भी न्यूज़ आ सकती है। इस तरीके का मार्केट यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। एंड ये मेरे कहने के शब्द नहीं है, ये Warren Buffet जी के शब्द है जो कि मैंने आप लोगों को कल के वीडियो में भी बता दिए थे। सो ये सारे पैरामीटर्स देख के हम लोग जरूर कह सकते हैं ये हफ्ता भी बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। एंड क्या-क्या चीज़ें आप लोगों ने नोट डाउन करनी चाहिए वो भी हम लोगों ने यहाँ पे आपको दिखा दिए। उसी के साथ साथ ऑयल के प्राइजेस, क्रूड ऑयल के प्राइजेस, उसके ऊपर भी नज़रें रखनी है। बट अभी वहाँ पे हम लोगों को ठीक ठाक परफॉर्मेंस देखने को मिल रहा है। ब्रेंट क्रूड ऑयल फोर्टी डॉलर्स के आसपास देखने को मिल रहा है एंड वो तब तक नीचे नहीं जाएगा तब तक आप सभी लोगों को पता है कि रशिया ने एग्रीमेंट की थी कि वो प्रोडक्शन कट से रिलेटेड एक्सपांशन करने वाले हैं, तो तब तक वो डॉलर फोर्टी के ही हम लोगों को इर्द गिर्द देखने को मिलने वाला है। डॉलर की बात करें तो उसके ऊपर भी आप लोगों ने फोकस रखना है। IT sector के शेयर्स के ऊपर भी फोकस रखना है जो कि आप लोगों को बाजार में थोड़ी सी हलचल क्रिएट करते हुए देखने को मिल सकते हैं। सो आयो आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स थे जो कि आप लोगों को पता होनी चाहिए ऑलरेडी एडवांस में मैंने आप लोगों को बता दिए। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे, मेरा एफर्ट अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करना, दोस्तों के साथ भी ये वीडियो शेयर कर देना, तो वो भी यहाँ पे अपडेट हो जाएंगे। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting in next video. तब तक के लिए बाय बाय।